नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं अंकुर अस्थाना अपने खास चैनल next9sports में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज यानी रविवार को इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच तीसरा टी ट्वेंटी मैच होने वाला है जो चेन्नई में होने वाला है। आपको बता दें कि team india अभी तक जो भी सीरीज टी ट्वेंटी के मैच जितने भी हुए हैं, दोनों मैचों में दमदार जीत दर्ज कर चुकी है और वेस्ट इंडीज की टीम को अपनी इज्जत बचाने के लिए यानी अपनी साख बचाने के लिए, क्योंकि वो वर्ल्ड चैंपियन है टी ट्वेंटी में, इस मैच को जीतना बेहद खास है क्योंकि वेस्ट इंडीज टीम जो है वो धाकड़ बल्लेबाजों की पूरी टीम है और जबरदस्त बैटिंग करती है। तो ये कहा जाता है कि वो लंबे लंबे छक्के और हिट मारने के लिए जानी जाती है। ऐसे में वेस्ट इंडीज को अपनी साख बचानी है और team india को पूरी तरह से वेस्ट इंडीज को इस मैच में भी हराकर सीरीज में सुपाड़ा साफ करना है वेस्ट इंडीज का। वहीं आपको बता दें कि पहली बार ऐसा अगर होगा, अगर इंडिया की टीम वेस्ट इंडीज को हरा देती है तो ये पहली बार होगा जब team india कोई ऐसी सीरीज होगी टी ट्वेंटी की जिसमें वेस्ट इंडीज को पूरी सीरीज में पूरे मैच हरा देगी। आपको ये भी बता दें कि जो मैच हो रहा है चेन्नई में आज शाम को सात बजे से शुरू होने वाला, उसकी अपडेट भी हम आपको देंगे, मैच कैसा रहेगा, क्या होगी स्थिति। वहीं आपको ये भी बता दें कि ये जो मैच है अभी तक team india जो है दो जीरो से आगे है और सीरीज का ये आखिरी मैच है टी ट्वेंटी का। और अब जो शुरुआत कुछ ही घंटों बाद होने वाली है इस मैच की, और सबसे बड़ी बात इस मैच में ये रहेगी कि टी ट्वेंटी के सुपरस्टार बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी यानी team india के पूर्व कप्तान, उनको चेन्नई की यानी कि चेन्नई का ग्राउंड उनके लोग मिस करेंगे क्योंकि चेन्नई के सीएसके के वो बेहतरीन बल्लेबाज रहे हैं, आईपीएल में उनकी टीम में वो खेलते हैं, सीएसके के कैप्टन हैं और ऐसे में उनका team india में ना खेलना बहुत बड़ा नुकसान है, फैंस को दुखी करेगा। टी ट्वेंटी मैच में हिस्से में ना होना महेंद्र सिंह धोनी का फैंस के लिए बड़ा दुखी दुखद रहेगा। वहीं आपको बता दें ये भी कि ये टी ट्वेंटी और खास इसलिए हो जाता है क्योंकि team india ने इस मैच में अभी जब तक जितनी बल्लेबाजी की है, रोहित शर्मा ने भी काफी अच्छी कप्तानी करते हुए टीम को अच्छी स्थिति पे लाया है और बढ़िया कंडीशन है पिच की भी, चेन्नई की अच्छी बैटिंग ऑर्डर team india के पास है, वेस्ट इंडीज के पास भी है, लेकिन जिस तरीके से उनके पास बैटिंग ऑर्डर है वो अभी उतना कमाल नहीं दिखा पाया है। और team india में ना तो दिग्गज बल्लेबाज virat kohli हैं और ना ही सुपरस्टार विकेट कीपर और लंबे छक्के लगाने वाले महेंद्र सिंह धोनी हैं। दोनों ही अनुभवी खिलाड़ी team india में नहीं है, लेकिन फिर भी team india दमदार बैटिंग कर रही है, बॉलिंग भी अच्छी हो रही है, युवा खिलाड़ी हैं, युवा प्रतिभा है दमदार बैटिंग करने के लिए, बॉलिंग करने के लिए। तो ऐसे में कुछ बातें इस मैच की और खास ये हैं कि अभी तक देखा जाए तो team india ने इस जो चेन्नई के ग्राउंड में है, इससे पहले अभी ये जो मैच है छह साल बाद होने वाला है, क्योंकि इससे पहले ये मैच इंडिया टीम ने जो चेन्नई के ग्राउंड में खेला है वो 2012 में न्यूजीलैंड के विरुद्ध खेला था, जिसमें team india को एक रन से हार मिली थी न्यूजीलैंड से। बड़ा करीबी मैच चला था, उसके बाद team india हार गई थी। फिलहाल ये भी देखने वाली बात है कि इस मैच में team india जीत नहीं पाई थी, क्या वही जो न्यूजीलैंड के मैच के साथ हुआ था उतना ही क्लोज मैच जाएगा, या फिर दमदार तरीके से team india बुरी तरह वेस्ट इंडीज को हरा देती है, या फिर वेस्ट इंडीज की टीम team india पे भारी पड़ती है। ये तो आखिर वक्त बताएगा और मैच की स्थिति पे सारा कुछ बयां हो जाएगा। बात सोचने वाली यह भी है कि उस वक्त जब team india न्यूजीलैंड से 2012 में टी ट्वेंटी मैच खेली थी चेन्नई के ग्राउंड में, तो उस वक्त रोहित शर्मा पांचवें छठे नंबर पर बैटिंग करने के लिए आ रहे थे, लेकिन अब रोहित शर्मा ओपन करते हैं और बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो स्थिति भी अलग है, परिवर्तन है सिचुएशन में भी और बदलाव है। तो देखने वाली बात यह है कि अब क्या टी ट्वेंटी की स्थिति रहती है और क्या team india ये पूरी तरह पहली बार इतिहास दर्ज करती है कि वो पूरी तरह वेस्ट इंडीज को इस सीरीज में सुपड़ा साफ करती है। पहले तो ये एक बड़ा निर्णय निकल के आता है कि क्या team india पूरी तरह से वेस्ट इंडीज को इस सीरीज में पूरी तरह से खत्म कर देती है इस सीरीज को न्यूजीलैंड को हरा के, या फिर न्यूजीलैंड माफी चाहूंगा वेस्ट इंडीज की टीम को पूरी तरह से हरा कर इस सीरीज से बाहर कर सकती है, या फिर वेस्ट इंडीज की टीम अपनी इज्जत और साख जिस तरीके से वो वर्ल्ड चैंपियन बनी है टी ट्वेंटी की, team india को हरा सकती है। अब तो ये वक्त ही बताएगा। तो क्या है टी ट्वेंटी का प्लेइंग इलेवन, मेरे पास रिपोर्ट है, उसमें हम देखते हैं team india की क्या टीम है। तो संभवित प्लेइंग इलेवन में team india की बात कर लेते हैं। तो team india में रोहित शर्मा कप्तानी कर रहे हैं, आप जानते हैं, शिखर धवन है, लोकेश राहुल हैं, मनीष पांडे हैं, ऋषभ पंत हैं, दिनेश कार्तिक है, कुणाल पांड्या हैं, यजुवेंद्र चहल, भुवनेश्वर कुमार, वॉशिंगटन सुंदर और खलील अहमद हैं। इन सभी युवा खिलाड़ी के साथ सीनियर खिलाड़ी भी हैं रोहित शर्मा, और देखा जाए तो शिखर धवन भी अच्छी बैटिंग करके team india को अच्छी पोजीशन पे ला चुके हैं। अब बात कर लेते हैं वेस्ट इंडीज की। तो वेस्ट इंडीज के कप्तान तो आप जानते हैं कार्लोस ब्रेथवेट हैं और उसके साथ शाई होप है, इनसे काफी उम्मीद है। Nicholas Pooran, Shimron Hetmyer, Darren Bravo, Kieron Pollard और रोवमान पावेल, कीमो पॉल और फेबियन एलन, खैरी पियरे और ओशाने थॉमस। ये प्लेइंग इलेवन वेस्ट इंडीज का है। तो इससे देखने की बात यह है कि आ, हम अगर देखें तो ड्रेन ब्रावो और किरोन पोलार्ड से काफ़ी उम्मीद होगी, क्योंकि वेस्ट इंडीज पहले मैच जो दो हार चुकी है उसमें इन दो बड़े खिलाड़ियों पर भी काफ़ी दारोमदार होगा अपनी टीम को बड़ा स्कोर करने के लिए। और इस पोजीशन पे डेरेन ब्रावो को देखा गया है कि वो अच्छी बेहतरीन बॉलिंग करते हैं। वो सीएसके की तरफ से खेलकर भी बेहतरीन बॉलिंग कर चुके हैं। चेन्नई देखा जाए तो उनके लिए होम ग्राउंड रहा है आईपीएल में, वो चेन्नई के साथ खेलते हैं और उस सिचुएशन को भली भांति जानते होंगे कि चेन्नई की पिच किस तरीके से रहती है, क्या स्थिति रहती है, गेंदबाजी में अच्छा उछाल मिल पाता है या फिर पिच पे अच्छी स्विंग हो पाती है। वो तो बॉलिंग पर और मैदान की सिचुएशन पर पता चल ही जाएगा जब मैच शुरू होगा और पिच की कंडीशन भी उसी वक्त ही पता चल जाएगी। हम आपको बताएंगे भी कि पिच की कंडीशन क्या रह रही है। और अगर बात किया जाए शाई होप की, तो वो भी बेहतरीन अच्छे बल्लेबाज हैं, अच्छी उम्मीद वेस्ट इंडीज़ की टीम उनसे करती है। और हम ये भी देखने को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि वेस्ट इंडीज़ की टीम इस मैच में पूरा अपना सब कुछ झोंक देगी ताकि team india से इस तरीके से वो हार के ना जाए, क्योंकि जो उसका इस तरीके देखा जाए वेस्ट इंडीज़ में जो उसका स्टेटस है, बल्लेबाजी की बात करें या फिर बॉलिंग की, बड़ा दमदार रहा है। और ऐसे में अगर वो इस मैच को भी गंवा बैठती है team india के सामने तो वेस्ट इंडीज़ टीम के लिए बड़ा शर्मनाक होगा, क्योंकि वैसे भी वनडे की टीम वेस्ट इंडीज़ की उतनी प्रभाव नहीं डाल पाई है अभी तक देखा जाए आईसीसी रैंकिंग के हिसाब से भी। तो जिस तरीके से टी ट्वेंटी रैंकिंग में उनकी पोजीशन है, ताज मिल रखा है टी ट्वेंटी का उन्हें, तो सबसे दमदार टीम का, वर्ल्ड चैंपियन टीम का, तो वो कहीं ना कहीं डगमगा जाएगा अगर ये सीरीज वेस्ट इंडीज की टीम पूरी तरह से तीन जीरो से इंडिया से हारती है तो। तो काफी दिलचस्प मैच होने वाला है, आप भी इसका लुत्फ उठाएंगे। और टी ट्वेंटी में हम भी यही देखिए, virat kohli भी कई बार कह चुके हैं कि वेस्ट इंडीज की टीम जो है वो ऐसी टीम है जो निडर होके खेलती है। मैदान पे जब उतरते हैं, उनके बल्लेबाज हों या बॉलिंग करने के लिए कोई भी बॉलर हो, इतनी बेहतरीन बल्लेबाजी करते हैं, वो निडर होके खेलते हैं, बड़े लंबे शॉट्स लगाते हैं। तो कहीं ना कहीं जब ऐसी बैटिंग करते हैं वेस्ट इंडीज के बल्लेबाज, तो जो विपक्षी टीम होती है वो उसमें ये प्रेशर हो जाता है कि कहीं अगर इनके बल्लेबाज चल गए और अच्छी बैटिंग कर गए तो लंबा स्कोर हो सकता है। वेस्ट इंडीज ने यह साबित भी किया है। हम इस कड़ी में अगर बात करें तो क्रिस गेल रहे हैं, ड्रेन ब्रावो रहे हैं, किरोन पोलार्ड रहे हैं, ये सारे ऐसे बल्लेबाज हैं जो अपनी कम टी ट्वेंटी की इनिंग्स को कम गेंदों में बड़े रन में तब्दील कर सकते हैं। मद्दा है इनमें, लेकिन वो जो अनुभव है, जैसे उनकी बैटिंग है, किरोन पोलार्ड की बात कर रहे हैं और हम देखें डेन ब्रावो को, तो जो उनका अनुभव है, जैसी उनकी विश्व स्तरीय गेंदबाजी मानी जाती है डेन ब्रावो की और किरोन पोलार्ड की बल्लेबाजी मानी जाती है, अगर उस हिसाब से वो खेलते हैं तो team india पे भारी पड़ सकते हैं। अब बात करते हैं अगर team india की, तो रोहित शर्मा का बल्ला तो जनाब इतना दमदार चल रहा है कि अगर वो टिक जाए पिच पे तो लंबी पारी खेल देते हैं, चाहे वो हम बात करें वनडे की, चाहे हम बात करें टी ट्वेंटी की। रोहित शर्मा मैदान में उतरते ही हैं तो कहीं ना कहीं उनको थोड़ा सा समय लगता है शुरुआत में, और वही हाल शिखर धवन का है। शिखर धवन हालांकि लूज शॉट खेलकर विकेट गंवा बैठते हैं, लेकिन अगर उनका भी बल्ला चल जाता है तो फिर जनाब एक ओवर में दो चार चौके तो वो लगा ही देते हैं। और रुक के खेलने वालों में रोहित शर्मा नहीं है। वो आ, बात करें रोहित शर्मा अगर थोड़ी शुरुआती की आ, ओवर की बात करें तो एक दो ओवर्स में वो थोड़ा सा टिकने की कोशिश करते हैं। फिर तो अगर उनकी इनिंग वो पिच की कंडीशन को जान गए तो वेस्ट इंडीज के बॉलरों के लिए उनका विकेट निकालना बड़ा भारी पड़ सकता है। तो उसके बाद भी हमारे पास अब आप देख लीजिए कि अगर virat kohli नहीं है टीम में, धोनी नहीं है टीम में, तो भी ये दो बड़े स्तंभ हैं। बैटिंग की बात करें और रणनीति की बात करें तो धोनी से अच्छी रणनीति कोई नहीं बनाता, ये भी सब जानते हैं, जग जाहिर है। अगर धोनी की रणनीति भी नहीं है इस टीम में और virat kohli की दमदार बल्लेबाजी भी नहीं है इस टीम में, तो भी team india west Indies को पटखनी दे रही है, तो ये कहीं ना कहीं बड़ी बात है। रोहित शर्मा ने भी कई बार अपनी कप्तानी में ये साबित किया है कि उनमें भी काफी गुण हैं अच्छी कप्तानी करने के, अच्छे निर्णय लेने के, अच्छे फैसले लेने के, और विश्व स्तरीय बल्लेबाज तो रोहित शर्मा है ही। तो आज का जो मैच है वेस्ट इंडीज और इंडिया का दमदार होने वाला है और ये आखिरी मैच बड़ा दिलचस्प होने वाला है, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। हर फैंस भी चाहते होंगे, क्योंकि देखिए अगर वेस्ट इंडीज की टीम कम रनों में सिमट गई तो team india के फैंस है वो ये नहीं चाहेंगे, वो चाहते होंगे कि कांटे की टक्कर हो, देखने को मिले बड़ा मैच, लंबी इनिंग हो, अच्छा रन बना हो, अच्छी बॉलिंग हो रही हो, तो ये सारी चीजें हर फैन देखना चाहता है। कोई ये नहीं चाहता कि लो स्कोर पे वेस्ट इंडीज की टीम आउट हो जाए, लो स्कोर पे इंडिया की टीम आउट हो जाए, तो किसी एक की टीम के पास पूरा पूरा मौका ये शुरू से नहीं लगना चाहिए फैंस को। ये वो ये नहीं चाहते होंगे कि उन्हें ये शुरू से ही लग जाए कि सिर्फ भाई एक तरफा मैच चला गया है। एक तरफा के मैच की उम्मीद कोई फैंस नहीं करना चाहते होंगे। वो यही चाहते होंगे कि आखिरी मैच है, इसमें वेस्ट इंडीज अपना दम झोंक दे ताकि वो इंडिया को इस रिकॉर्ड से रोक पाए कि वेस्ट इंडीज पहली बार किसी सीरीज में इंडिया से इतनी पूरे मैच हार गई है और सीरीज गंवा बैठी है। वेस्ट इंडीज की टीम ये चाहेगी और team india ये चाहेगी कि हम वेस्ट इंडीज को पटकनी देके पहली बार ये इतिहास दर्ज कर दें कि हम वेस्ट इंडीज को पूरी सीरीज में हरा चुके हैं। तो देखना बड़ा दिलचस्प मैच है और आप भी इंतजार कर रहे हैं, हम भी इंतजार कर रहे हैं। तो सात बजे से मैच का प्रसारण चेन्नई में होगा और कैसा रहेगा मैच उसके सारी जानकारी हम अपने चैनल नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स के माध्यम से आप तक पहुंचाएंगे। तो इजाजत दे दीजिए, नमस्कार।